Hello my dear traders and students, last video में हमने Chapter 4 डिस्कस करा था जिसकी वेटेज है 25% की, जिसका नाम था Introduction To Options। ध्यान रखिए कि इस चैप्टर में से आपको 25 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। वैसे तो हमने जितने भी क्वेश्चंस हो सकते थे वो अपने ऑलरेडी चैप्टर्स के बीच बीच में जहां जहां पे आपको फोकस पॉइंट रखना था वो वो चीजें मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर ली थी उन वीडियो में। आ, लेकिन हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एमसीक्यूज जो कि जनरली आपको देखने को मिल सकते हैं NISM के एग्जाम में, और उसी, आ, उनको क्वेश्चंस को किस तरह से आपको अटेंड, अटेम्प्ट करना है वो अब हम इस वीडियो में आगे देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पार्ट सेकंड ऑफ Chapter 4।
Audio Jungle.
तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। सबसे पहले क्या पूछ रहा है हमसे ये, which holder of the option has a right but not an obligation to take the delivery. आपको याद होगा जब हमने कॉल और पुट ऑप्शंस की डेफिनेशन डिस्कस करी थी तो उसमें कहा था call option is equivalent to, uh, कोई सामान को खरीदना। तो किसी टेक द डिलीवरी का मतलब हुआ मैं किसी सामान को खरीद रहा हूं, तो ये किस तरह का ऑप्शन हुआ? Obviously the answer is call option. तो option B is the correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, in case of a put option, in case of a put option it gives a right but not an obligation to which party. Sir जब भी मैं किसी ऑप्शन की बात करूं जहां पे राइट मिलता है पर ऑब्लिगेशन नहीं मिलती तो वो हमेशा बायर का केस होता है। तो आंख बंद करके हम देखेंगे बायर ऑफ पुट ऑप्शन, क्योंकि पुट ऑप्शन का पूछ रहा है तो ऑप्शन बेस ने पुट ऑप्शन से रिलेटेड ही दिए हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। When the spot price is higher than the strike price of a call option, such strike is called. याद करेंगे in the money, at the money, out of the money, उसी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। When the spot price is higher than the strike price of a call option, sir किसकी बात कर रहा है? कॉल ऑप्शन की। जब स्ट्राइक प्राइस हायर होगा, when the spot price is higher than the strike price, इसका मतलब कॉल ऑप्शन के केस में जब स्ट्राइक प्राइस लोअर होगा तो मैं क्या कह रहा हूं कि मैं इस फलानी स्ट्राइक पे ये माल खरीदूंगा जो कि जिसकी वैल्यू मार्केट में ज्यादा चल रही है, तो उसका मतलब क्या हुआ, ये ऑप्शन इन द मनी हुआ। तो option B is the correct answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। When the spot price is below then the strike price of a put option, which option, which strike is called as? When the spot price is below then the strike price.
सर पुट ऑप्शन के केस में चीज उल्टी हो जाती है। पुट ऑप्शन के केस में क्योंकि मैं कुछ चीज बेच रहा हूं तो मैं चाहता हूं कि मैं सबसे ज्यादा में बेचूं, तो अगर मैं स्ट्राइक प्राइस मेरी स्पॉट प्राइस से ज्यादा हो, इसका मतलब मैं सामान मार्केट प्राइस से ज्यादा में बेच, बेच सकता हूं। तो ऐसे ऑप्शन, ऐसे पुट ऑप्शन को क्या बोलेंगे? इन द मनी, क्योंकि सीधा सीधा मैं अभी प्रॉफिट में दिख रहा हूं क्योंकि मैं ज्यादा प्राइस में वो चीज बेच पा रहा हूं इन कंपैरिजन टू मार्केट, इसलिए इसको in the money. Option B is the correct answer. चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। When the strike price of, दोनों का पूछ रहा है, कॉल और put, is equal to spot price, then such strike price is called, obviously चाहे कॉल का हो चाहे पुट का हो, ऐसे ऑप्शन को बोलेंगे at the money. So option C is the right answer. Question 6 की तरफ चलते हैं। क्या पूछ रहा है? All out of the money and in the money contracts have zero time value. All out of the money and in the money contracts have zero time value. Sir ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। हमने टाइम वैल्यू तो हर ऑप्शन की कुछ ना कुछ होती ही है जब तक वो ऑप्शन एक्सपायर ना हो जाए। तो ये एक स्टेटमेंट जो है ये फॉल्स है। मैं अगर टाइम वैल्यू की बात करूं, दो, दो चीजें हमने डिस्कस करी थी ऑप्शन में, एक आपकी टाइम वैल्यू और एक इंट्रिंसिक वैल्यू। तो इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो हो सकती है पर time value will always be positive. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। टाइम वैल्यू ले आ गया अगला क्वेश्चन हमारे पास। Time value of the option as it reaches near its expiry. Sir जैसे जैसे टाइम वैल्यू हमारी डिक्रीज होती रहती है, जैसे जैसे हमारी ऑप्शन की एक्सपायरी नजदीक आती रहती है, इसलिए जितना दूर का ऑप्शन होगा उतना प्रीमियम उसका ज्यादा होगा क्योंकि उसमें टाइम वैल्यू का पोर्शन बहुत ज्यादा होगा। तो correct answer is time value decreases. Discuss करा था हमने। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number 8, a call option buyer. अभी न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, देखते हैं इसको। A call option buyer buys August call option. Sir expiry दे दी उसने अगस्त 22 की। स्ट्राइक प्राइस यानी कॉल ऑप्शन, एक उसने एक ऑप्शन टाइप दे दिया कॉल ऑप्शन, और स्ट्राइक प्राइस दे दी 17,000 की, प्रीमियम दे दिया 20 रुपए का। आगे देखते हैं क्या बढ़ेगा। Strike price, option type, strike, premium, and on the expiry day Nifty settles at rupees 16,900। Spot price भी हमें मिल गया। अब पूछ, अब देखते हैं पूछ क्या रहा है। अब ये सिंपल पूछ रहा है कि इस दिन इसका प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ और कितना हुआ।
तो सर पहले तो ये देख लीजिए कि कॉल ऑप्शन में 17,000 की स्ट्राइक है, बाजार में वो चीज 16,900 की मिल रही है, तो इसका मतलब ऑप्शन तो मेरा वर्थलेस हो गया। ऑब्वियस सी बात है, कोई चीज 16,900 की मिलेगी तो मैं उसे 17,000 की खरीदने तो नहीं जाऊंगा। तो मेरा लॉस कितना हो गया, 50 का लॉट साइज है इंटू 20, ये आ गया मेरे पास 1,000 रुपए का लॉस। 1,000 रुपए का मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो option C will let the option expire worthless, this is the correct answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 9, if the volatility, volatility of an option contract increases its premium, obviously sir जब भी वोलेटिलिटी बढ़ेगी तो अनसर्टेनिटी बढ़ेगी, उस चीज के लिए जो ऑप्शन राइटर है वो ज्यादा प्रीमियम की डिमांड करेगा, तो इसी वजह से उसका जो प्रीमियम होगा वो इंक्रीज होगा। तो option B is the correct answer. Question number 10 की तरफ चलते हैं। If an investor holds shares of Kotak Bank, how can he reduce his price risk? Hedging के ऊपर क्वेश्चन है। एक इन्वेस्टर ने कोटक बैंक के शेयर खरीद रखे हैं already, holds shares of an Kotak Bank, how he can reduce his price risk? Sir selling futures contract ये भी कर सकता है, buying a put option, put option is equivalent to selling something, so ये भी कर सकता है, buying a call option. Sir call option क्यों खरीदेगा वो जब ऑलरेडी उसने कोटक बैंक ऑलरेडी खरीदा हुआ है? तो option B above A and B, तो option D is the correct answer. इसी तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं NISM exam में। क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ चलते हैं हम। Mister A bought 10 lots of Nifty August 22 call option at star again 10 lot हो गए मेरे पास, साइज आ गया अगस्त 22, एक्सपायरी आ गई, ऑप्शन टाइप आ गया कॉल ऑप्शन, स्ट्राइक प्राइस आ गई 17,000 की, प्रीमियम आ गया 10 रुपए का। अब आगे बढ़ते हैं। How much is the maximum loss he can have on this position? Market lot of 50 shares. Sir bought किया है ना इसने, तो ऑप्शन बायर का जो रिस्क होता है वो up to the premium paid होता है, तो सिंपल 10 रुपए का प्रीमियम है और लॉट साइज मेरी 50 की है, तो 50 इंटू 10 सर 500 रुपए का मेरा मैक्सिमम लॉस आ गया, तो option B is the correct answer. अगली तरफ चलते हैं क्वेश्चन 12 पे।
Mister A bought one lot of Nifty August 22 call option at strike price of 17,000। Again देखेंगे, मैं आपको ये बता रहा हूँ क्वेश्चन को आप डिकोड कैसे करेंगे। ए ने बॉट करा यानी खरीदा एक लॉट ऑफ निफ्टी अगस्त 22, एक्सपायरी आ गई, ऑप्शन टाइप आ गया, स्ट्राइक आ गई 17,000, प्रीमियम आ गया 240 रुपए। अब आगे बढ़ते हैं। How much is the time value in this if the spot price is rupees 17,160। Sir spot price आ गया, बस हमसे पूछ रहा है कि इसकी टाइम वैल्यू कितनी होगी। सिंपल सा क्वेश्चन है। 17,000 की उसने स्ट्राइक प्राइस बाय करी जिसका भाव चल रहा था 17,160, तो मोटा मोटा इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू सर मेरे पास 160 रुपए की तो दिख ही रही है, मतलब अभी अभी मेरे 160 रुपए का तो प्लेन प्रॉफिट दिख ही रहा है मेरे पास सर, लेकिन इसका प्रीमियम जो है वो 240 रुपए है। सो 240, तो 240 मैं इसमें से माइनस कर दूंगा तो मेरे पास आंसर कितना आ गया, 80 रुपए। तो 80 रुपए की मेरे पास इसमें टाइम वैल्यू है, तो option C is the correct answer. अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, mister A, again mister A bought, again buying का क्वेश्चन हुआ, one lot of Nifty August expiry आ गई, call option, strike price at 17,000, premium आ गया 240 रुपए। How much is the intrinsic value sir? ऊपर जैसे डिस्कस करा था हमने, इंट्रिंसिक वैल्यू ऑलरेडी हमने निकाल ली थी, सो 160, क्योंकि सीधा सीधा 17,160 माइनस 17,160, 160 is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, question number 14, if mister A sold, sir seller का क्वेश्चन आ गया, A sold one call option, option type Nifty August 22, his losses can be unlimited. True, absolutely true. Seller के केस में हमेशा बोला जाता है losses can be unlimited. However if you really want to know कि सेलर्स options मार्केट में पैसा कैसे कमाते हैं और असली जो पैसा कमाते हैं, कंसिस्टेंट जो पैसा कमाते हैं, वो ऑप्शन सेलर ही पैसा कमाते हैं। You can join ICFM Stock Market Institute to learn how professional traders earn money in options market. चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। The owner, that is the buyer और the holder of such option, can exercise his right at any time on or before the expiry date day of the contract. शुरू में डिस्कस करा था हमने कि दो तरह के options होते हैं, call American, call European. India में जो चलता है कॉल यूरोपियन ही चलता है, पर ये एक न्यूमेरिक एक क्वेश्चन है, सिंपल एमसीक्यू। तो इसमें ये पूछ रहा है कि किस तरह का जो ऑप्शन बायर है वो बिफोर एक्सपायरी से भी अपना कॉन्ट्रैक्ट एक्सरसाइज कर सकता है। तो option B American option is the right answer. India में जो चलता है वो यूरोपियन चलता है सी, इसलिए आप जब भी कभी देखेंगे, आप जब ट्रेडिंग करेंगे तो सीई पीई ऐसे लिखा होगा, तो call America, call European, put European ऐसे बोला जाता है। तो buyer of options pays, question number 16, buyer of option pays premium and seller of the option receives premium. True है सर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। Option price depend on which of the fundamental parameters. Option price depends on which of the fundamental parameters. क्या क्या ऑप्शंस है देख लेते हैं। Spot price, strike price, time to expiry, interest rates, volatility, all of the above. Discuss करा था हमने सारों के बीच का difference. All of the above is the correct answer. Question number 18, this is called a second derivatives of the option price with regards to price of the underlying assets. This is called a second derivatives of the option price with regards to price of the underlying. Sir, first derivatives क्या था? डेल्टा. और सेकंड derivatives क्या था कि चेंज इन डेल्टा को कौन मेजर करता है? गामा. सो गामा को इसलिए बोला जाता है second derivative. So option B is the correct answer. Question number 19, what are the two components of options premium? Time value, intrinsic value, delta. Delta, sir देखिए delta is the measure, is not a component of option premium. यहाँ पे हमसे क्या पूछ रहा है, what are the two components of options premium. तो कंपोनेंट्स ऑब्वियसली टाइम वैल्यू और इंट्रिंसिक वैल्यू, ये दो ही होते हैं। तो डेल्टा तो हमारा होता है आपका मेजर करता है, is it's a unit of measurement, it's not the premium. Question number 20, intrinsic value of the option can be calculated as options premium minus time value. Sir क्या ऑप्शन, ये स्टेटमेंट सही है? आपको याद होगा इंट्रिंसिक वैल्यू का फॉर्मूला पूछ रहा है, simple simple can be calculated as option premium minus time value. तो इसलिए आ, जो भी हमारी इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो भी आ सकती है वहां पे, क्योंकि आ, अगर मेरा ओटीएम ऑप्शन हुआ तो मैंने जो ऑप्शन प्रीमियम है और जो मेरा प्रीमियम है टोटल वो टाइम वैल्यू ही होता है, तो इसलिए this statement is correct. तो चलिए इस तरह के क्वेश्चंस आपको इस चैप्टर से देखने को मिल सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये सीरीज हमारी पसंद आ रही होगी। अगर आप as a professional trader working सीखना चाहते हैं, कैसे एक प्रोफेशनल ट्रेडर्स काम करते हैं एक्चुअल एनवायरनमेंट में, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं ICFM Stock Market Institute. यहाँ आपको मिलती है लाइव प्रैक्टिकल नॉलेज। तो चलिए इसी के साथ आपके ये जो Chapter 4 है इसका पूरा Part 2 आपका खत्म होता है और अभी तक हमने चैप्टर 1, 2, 3, 4 ये सारे डिस्कस कर लिए हैं जिनकी वेटेज हम लोगों ने इनिशियल लेवल पे डिस्कस करी थी। काफ़ी अच्छी वेटेज रखते हैं। Chapter 3 और 4 की मैं बात करूं तो 25-25% की इंडिविजुअल वेटेज इन चैप्टर्स की है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। जब तक आप इस वीडियो पे शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको इन वीडियोस में क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा। Thank you so much.